Hello everyone, welcome in my video. आज मैं आप लोगों को डीएवी के क्लास सिक्स का SST chapter number sixteen explain करने जा रही हूँ। I hope this video will be helpful for you. तो इसका एक पार्ट मैं वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। आज हम इसका ये एडमिनिस्ट्रेशन का भी पार्ट मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ और सोशल कंडीशन। आज हम इसके इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में पढ़ेंगे और इसके बारे में मैं आपको समझाऊंगी। तो वीडियो I hope आप लोगों को अच्छी लगेगी और अगर समझ में आती है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें चैनल को और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें ताकि उन्हें भी बेनिफिट्स मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो जैसा कि यहाँ मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया था कि मौर्य साम्राज्य जो था वो बहुत ही, मौर्य डायनेस्टी जो था एक बहुत बड़ा डायनेस्टी था और उसके बाद जो है फिर जो एक लार्ज बड़ी डायनेस्टी आई वो थी गुप्त डायनेस्टी, क्योंकि इसके मौर्य और गुप्त के बीच में बहुत सारे छोटे छोटे राज्य राजा हुआ करते थे, लेकिन जो उस तरह मौर्य जैसा कोई बड़ा नहीं था। उसके बाद आया गुप्त ही। तो गुप्त जो था वो बड़ा तो था लेकिन मौर्यों जितना बड़ा नहीं था। और गुप्त में जो राजा हुए थे उनके बारे में मैंने बताया आपको कौन कौन से राजा थे, पिछले वीडियो में बताया है, आप लोग जा कर के उसको देख सकते हैं मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में जा कर के। तो इन सब के बारे में और यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में और सोशल लाइफ के बारे में मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। आज हम इसके इकोनॉमिकल कंडीशन के बारे में पढ़ेंगे कि इस समय गुप्त डायनेस्टी में इकोनॉमिक कंडीशन किस तरह से था। तो आइए शुरू करते हैं। Inter state trade flourished during this period. Trade was carried by on by land and river routes. Important places like Peshawar, Pakistan, Mathura and Kaushambi, UP, Tamralipti, Bengal, Bharukachchha, Gujarat and Ujjaini, MP were all connected by roads. तो इंटर स्टेट ट्रेड जो था इस समय काफ़ी अच्छा फल फूल रहा था, डेवलप हो रहा था। इंटर स्टेट यानी एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच में जो व्यापार था वो काफ़ी बढ़ा, काफ़ी अच्छे तरीके से चल रहा था। और जो व्यापारी लोग थे वे अपने सामानों को नदियों के रास्ते से और लैंड के रास्ते से लाते थे। और जो इम्पोर्टेंट प्लेसेस थे वो कौन से थे, जैसे कि पेशावर था जो कि पाकिस्तान में है अब, और मथुरा और कौशाम्बी जो कि यूपी में है, ताम्रलिप्ति बंगाल में है, और भरुकच्छ जो कि गुजरात में है, और उज्जैनी जो कि एमपी में है। ये सारे के सारे जो थे इम्पोर्टेंट प्लेसेस थे और ये सारे रोड से कनेक्टेड थे। The rivers namely Ganga, Brahmaputra, Kaveri, Krishna and Godavari provided waterways. और जो लैंड, ये तो लैंड वाले रूट थे जो कनेक्टेड थे। उसके बाद कुछ जो थे रिवर्स से भी होता था, रिवर रूट भी था। तो रिवर रूट में जो था वो कौन कौन से रिवर्स का यूज़ किया जाता था, गंगा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी, कृष्णा और गोदावरी, इनका यूज़ किया जाता था वाटरवे के रूप में।
India's important export item were pearls, diamond, precious stones, garments, ivory products, indigo etc. तो इंडिया का जो इम्पोर्टेंट जो प्रोडक्ट्स होते थे एक्सपोर्ट करने के लिए दूसरे देशों में ए, के साथ व्यापार करते समय उनके यहाँ बेचने के लिए जो इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट्स होते थे वो होते थे pearls, diamonds, precious stones, garments, ivory products, indigo वगैरह वगैरह जो है होते थे। The imports included gold, silver, copper, tin, silk, horse etc. और हम लोग इंपोर्ट करते थे क्या, जिसमें कि gold, silver, copper, tin, silk और घोड़े वगैरह शामिल रहते थे। यानी कि हम लोग बहुत सी चीज़ें एक्सपोर्ट करते थे और जो यहाँ नहीं होता था उसे हम कुछ चीज़ें इंपोर्ट भी करते थे। ब्रह्मदेश यानी कि अब का टाइम में वो म्यांमार है, जावा, सुमात्रा, बाली, चंपा जो कि अब वियतनाम है, और एंड कंबोज यानी कि Cambodia were some of the countries with which are foreign trade was carried on. तो ये सारे कुछ देश थे जिनके साथ, जो कि दूसरे देश थे जिनके साथ हमारे विदेशी व्यापार हुआ करते थे। Agriculture was the main occupation of the people. The farmer were the owners of land. लोगों का जो मेन मुख्य ऑक्यूपेशन था, मेन ऑक्यूपेशन था, वो था एग्रीकल्चर, खेती करना। और जो फार्मर्स थे वो ज़मीन के मालिक हुआ करते थे, ओनर होते थे वे। For providing irrigational facility well tanks canal were constructed. और सिंचाई के लिए अच्छी सुविधा प्रदान करने के लिए कुएँ, टैंक्स, कैनल और वगैरह जो है वो उन लोगों को प्रोवाइड करवाए जाते थे, राजा के द्वारा बनवाए जाते थे ताकि लोगों को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध हो सके। The main crops were wheat, rice, pulses, barley, sugar cane, cotton, jute, vegetable etc. Taxation remained the main sources of revenue. तो इस तरह से जो है राजा जो है वो लोगों को, किसानों को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराते थे और उसके लिए कई सारे कैनल्स, वेल और टैंक वगैरह बनाते थे। और जो मेन फसल होती थी वो होती थी wheat, rice, pulse, barley, sugar cane, cotton, jute और वेजिटेबल वगैरह होते थे। और जो टैक्स होता था वो वो जो है वो रेवेन्यू जो है, रेवेन्यू ही जो है वो मेन सोर्स होता था टैक्स का। रिलीजन, तो उस समय के लोगों का धर्म क्या था, रिलीजन के बारे में पढ़ते हैं। During this period the king and the most of the people were the follower of Vaishnavism और शिविज्म। यानी कि इस इस काल में जो राजा थे और ज़्यादातर जो लोग थे वो या तो वैष्णव धर्म को यानी कि भगवान विष्णु की, या फिर शैव धर्म यानी भगवान शिव की पूजा करते थे, उन्हीं के फॉलोअर्स होते थे। They were followers of Buddhism and Jainism as well. और बहुत से लोग जो हैं वो बुद्धिज़्म और बौद्ध धर्म और जैन धर्म को भी फॉलो करते थे। There was no conflict among them, they all lived harmoniously.
Sun was also worshipped by many people. Many sun temples were built. The kings gave grants and donation to all the religions without any discrimination. It was a period of revival of Hindus and Sanskrit language. तो उस समय लोगों के बीच किसी भी तरह का डिस्प्यूट नहीं था, झगड़ा नहीं होते थे, लोग मिलजुल करके रहते थे। बहुत सारे सूर्य मंदिर भी जो है वो सूर्य, बहुत से लोग जो है वो सूर्य देवता की भी पूजा करते थे और बहुत सारे सूर्य मंदिर भी बनाए गए थे। और किंग जो राजा होते थे वे बहुत अलग अलग धर्मों के जिसको है उनको बहुत सारे डोनेशन वगैरह देते थे बिना किसी भेदभाव के। मतलब ऐसा नहीं है कि वो बस अगर वो जैन जैन धर्म को मान, अगर वो वैष्णव धर्म के फॉलोअर्स है राजा तो वो बाकी धर्मों को जो है वो डोनेशन नहीं देंगे, ऐसा नहीं होता था, बल्कि सभी धर्मों को समान रूप से डोनेशन देते थे और उनकी हेल्प करते थे। It was a period of revival of Hinduism and Sanskrit language. और ये काल ऐसा था जब हिंदुइज्म और संस्कृत लैंग्वेज जो है वो काफ़ी मतलब कि डेवलप हो रहा था। Art and architecture. The art and architecture during the Gupta period was highly developed in all its branches. तो इस काल में गुप्त पीरियड में जो था आर्ट एंड आर्किटेक्चर का वो काफ़ी हाईली डेवलप हो रहा था। जैसे कि स्कल्पचर है, पेंटिंग है, टेम्पल बिल्डिंग है, मेटलर्जी, म्यूज़िक, ये सब जो क्षेत्र थे इन क्षेत्र में काफ़ी डेवलपमेंट्स हो रही थी। During this period we find the beginning of temple building. इस काल में हम सबसे पहले जो है वो मंदिरों के निर्माण का शुरुआत होता है, ऐसा पाते हैं हम। Initially there you use to be one room temples where the image of main deity was installed with the a decorated main gate. Later on, the size of the temples became larger and larger. A small one room temple can be seen near the Sanchi, Bhitargaon, Kanpur and Devgarh, Jhansi. The temples were decorated with beautiful and artistic sculptures. तो इस काल में जो है वो टेम्पल्स बनने अब शुरू हो गए थे। और जो शुरू पहले, क्योंकि गुप्त काल से पहले जो गुप्त डायनेस्टी उससे पहले जो है उससे पहले की हिस्ट्री में हमें मंदिर के अवशेष नहीं मिलते हैं। लोग जो है सो मंदिरों में पूजा नहीं करते थे, बस ऐसे ही देवी देवताओं के को वृक्ष के रूप में, धरती देव के रूप में, सूर्य देव के रूप में इस तरह से पूजा उनकी करते थे, लेकिन कोई मंदिर में उन्हें स्थापित करके नहीं किया करते थे। तो इस काल में है जो मंदिरों का निर्माण जो है वो शुरू हो गया था। और शुरू शुरू में जो है एक रूम का टेम्पल यानी एक रूम वाला मंदिर बनाया जाता था और उसमें जो मेन जो देवता होते थे उनको स्थापित किया जाता था और जो गेट होता था मेन गेट उसको डेकोरेट कर दिया जाता था। बाद में क्या हुआ, धीरे धीरे जो ये टेम्पल्स थे वे बड़े और बड़े होते चले गए और अब वन रूम जो है, ये वन रूम वाला जो टेम्पल है ये अभी भी देखा जा सकता है कहाँ कहाँ, सांची में, भीतर गांव जो कि कानपुर में है, देवगढ़ जो कि झांसी में है, यहाँ पर ये ऐसे टेम्पल्स जो हैं वो देखे जा सकते हैं।
और ये टेम्पल्स जो है सो बहुत ही सुंदर और आर्टिस्टिक कल स्कल्पचर्स के से जो है वो डेकोरेट किए हुए थे। Ajanta and Ellora Aurangabad district in Maharashtra caves present in the best specimen of paintings and stone cut temples. Many images concerning Krishna Leela have been found in Rajshahi district in Bengal. A large image of Varaha of 4th century, image of Mahavir Swami and Mahatma Buddha are some of the fine example of their excellence in sculpture making of that period. The most significant features of this period's art and sculpture is that they are totally free from foreign impact. तो इस काल में जो बहुत क्या था कि स्टोन को बड़े-बड़े पत्थरों को जो चट्टानें होती थी उन पत्थरों को काट करके मंदिर बनाया जाता था, उसमें पेंटिंग की जाती थी। तो इस तरह के पत्थर को काट करके और उसमें जो पेंटिंग की हुई होती थी, उस तरह के मंदिरों जो गुफाओं में जो मंदिर बनते थे उसका एक एग्जाम्पल जो है वो है अजंता और एलोरा की गुफाएँ, जो कि अभी भी मौजूद है और ये है महाराष्ट्र के औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। तो औरंग क्वेश्चन आ सकता है कि अजंता और एलोरा की गुफाएँ जो है वो कहाँ पर है, तो वो महाराष्ट्र के औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में हैं और ये सारे गुप्त पीरियड के ही गुफाएँ हैं। बहुत सी इमेजेस जैसे कि कृष्ण लीला जैसे से संबंधित थी वो जो है बंगाल के राजसी डिस्ट्रिक्ट में पाए गए हैं। और बहुत ही ज़्यादा लार्ज इमेजेस जो थे वराह यानी कि बहुत बड़े-बड़े जो इमेजेस थे वो इस फोर्थ सेंचुरी में बनाए जाते थे। जैसे कि महावीर स्वामी की इमेज थी, महात्मा बुद्ध की थी, वो सब जो है वो इस स्कल्पचर मेकिंग जो था इस काल का उसका एक बहुत ही एक्सलेंट एग्जाम्पल था। और जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो फीचर था इस काल का आर्ट एंड स्कल्पचर, वो जो था वो पूरी तरह से फॉरेन इम्पैक्ट से फ्री था, यानी कि उस पर किसी भी तरह के विदेशियों का कोई प्रभाव नहीं था। जैसे कि हम देखते हैं कि मुग़ल काल में जब जो होते हैं मुग़ल जो होते हैं वो आगे के चैप्टर में आप पढ़िएगा मुग़ल के बारे में, तो वो दूसरे देश से आए थे, तो उनका जो कला था उसका जो है यहाँ के कला पर प्रभाव पड़ा था, यानी कि उनके जो बनाने के घर वगैरह बनाने के डिज़ाइन, मंदिर बनाने के, मस्जिद बनाने के जो डिज़ाइन थे वो अब इंडिया में देखने को मिलने लगे थे। लेकिन इस समय जो था ये टोटली जो था वो विदेशी प्रभाव से, यानी कि प्योरली जो था वो इंडियन था, यानी कि सिर्फ इंडियन कला का ही इसमें दे रूप देखा गया था। Language and literature, Gupta period was the golden period of Sanskrit literature. तो गुप्त काल जो था वो संस्कृत लिटरेचर का गोल्डन काल था, गोल्डन पीरियड था। Kalidas adorned the court of Chandragupta second. Kalidas जो थे वो चंद्रगुप्त सेकंड, सेकंड जो थे उनके दरबार में रहते थे। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, इसकी, इसका एक पार्ट जो मैं पढ़ा चुकी हूँ उसमें बताया था। और जो नवरत्न होते थे उनमें से एक कालिदास भी थे।
He was one of the nine gem of the royal court. तो ये जो नाइन जेम होते थे, नवरत्न होते थे रॉयल कोर्ट के, उनमें से एक थे Kalidas. His famous works are, उनका जो फेमस कार्य था वो क्या था? अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविकाग्निमित्रम, कुमार संभव और रघु रघुवंशम, मेघदूत एंड मैनी अदर्स। और इस तरह के और भी कई सारी उन्होंने रचनाएं की थी। Bhasa wrote seventeen plays during this period. तो भाषा जो था उस उसमें सेवनटीन टाइप्स के प्लेज जो हैं इस काल में लिखे गए थे। Vishakh Dutt Mudra Rakshasa play is also well known. और विशाख दत्त ने लिखा था क्या? मुद्रा राक्षस नाम का एक प्ले नाटक लिखा था जो कि बहुत ही वेल नोन है, जाना जाता है। तो मुद्रा राक्षस किसके द्वारा लिखा गया था? विशाख दत्त के द्वारा। Harisena, poet Harisena praised the conquest of Samudragupta. तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हरिसेन जो थे वो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे, तो उसके बारे में उन्होंने प्रशंसा पत्र लिखा था जिसको प्रशस्ति पत्र भी कहा जाता है। तो उन्होंने उन समुद्रगुप्त के बारे में लिखा था और जो था क्या था? इलाहाबाद प्रशस्ति। Pandit Vishnu Sharma works work Panchatantra is a famous collection of tales with moral teaching. और जो पंडित विष्णु पंडित विष्णु शर्मा थे, जो कि हम भी आज भी कहानियाँ पढ़ते हैं, पंचतंत्र की कहानियाँ आपने सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा, तो जो कि काफ़ी फेमस है। और इनमें क्या है कि बहुत सारी मॉरल टीचिंग वाली कहानियाँ इसमें मौजूद हैं। This period saw the development of literature in Pali, Prakrit and Tamil language as well. और यह काल जो था संस्कृत का तो था ही गोल्डन पीरियड, लेकिन इसके अलावा पाली, प्राकृत और तमिल लैंग्वेज भी जो था इस काल में काफ़ी डेवलप किया था। Ramayana and Mahabharata were translated into Tamil. और रामायण और महाभारत जो थे वो तमिल लैंग्वेज में ट्रांसलेट किए गए थे। Science and technology, the contribution of sorry the contribution of Gupta period in the field of science and technology has been no less. तो इस काल में गुप्त पीरियड में जो थे साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भी कोई कम उपलब्धि प्राप्त नहीं हुई थी। इसमें भी जो बहुत सारे एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी थे, मैथमेटिक्स थे, मेडिसिन के एरिया में इस काल में काफ़ी डेवलपमेंट हुआ था, काफ़ी मतलब कि इसमें प्रोग्रेस हुआ था। Aryabhata was a great scientist and mathematician of this period. तो आर्यभट्ट के बारे में आपने सुना होगा, जिन्होंने जो है सो मैथ में बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे, वो इसी गुप्त काल के थे। It was he who first proved that the earth moves round the sun on its axis and not vice versa. तो आर्यभट्ट जो थे वो बहुत बड़े मैथमेटिशियन और साइंटिस्ट थे इस इस टाइम के, और वही फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने ये प्रूव किया कि जो अर्थ है वो अपने एक्सिस पे सन के चारों तरफ घूम रहा है।
और उन्होंने एक बुक लिखी थी आर्यभट्टियम, जो कि मैथमेटिक्स की बुक है। और ही the book explain the concept of square roots, place value of the digits, introductions of zero decimal system and also about rectangle and circulars. तो ये जो बुक लिखी थी इन्होंने आर्यभट्टियम, इसमें उन्होंने स्क्वायर रूट के बारे में, प्लेस वैल्यू और ऑफ डिजिट्स के बारे में, इंट्रोडक्शन और जीरो का इंट्रोडक्शन भी इसमें दिया था उन्होंने, डेसिमल सिस्टम के बारे में, ट्रायंगल और सर्कल के बारे में भी इसमें, और यहाँ तक कि एक्लिप्स जो था उसके बारे में भी बहुत इजी इजीली जो है इन्होंने इसमें बताया था। Charak a physician who wrote Charak Samhita and Sushruta a surgeon wrote Sushruta Samhita. तो चरक जो थे सॉरी तो चरक जो थे एक फिजिशियन थे जिन्होंने चरक संहिता नामक बुक लिखी, और सुश्रुत जो थे वो एक सर्जन थे जिन्होंने कि सुश्रुत संहिता वो किताब जो है वो लिखी थी। Their contribution in the field of medical science is very significant during this period. और इनका जो कंट्रीब्यूशन था उस समय, इनका जो योगदान था वो साइंस, मेडिकल साइंस के क्षेत्र में था, जो कि उस समय के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान था इनका। Nagarjuna was the famous scholar of chemistry. तो नागार्जुन जो थे वो केमिस्ट्री के बहुत ही फेमस स्कॉलर थे। The rust free iron pillar at Mehrauli in Delhi had never got rusted till today. और जो मेहरौली में जो अभी मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, दिल्ली के मेहरौली में एक आयरन पिलर है जो कि रस्ट फ्री आयरन पिलर है, यानी कि उसमें जंग नहीं लगता है। और अब इतने हज़ारों साल पहले के जो था ये आयरन पिलर, वो अभी भी उसमें जंग नहीं लगा है। आप कभी अगर जो मौका मिले दिल्ली जाके घूमने का, अगर या फिर आप अगर दिल्ली में ही रहते हैं तो आपने देखा होगा कि इसमें जो है अभी तक जंग नहीं लगा है। The composition of its alloy is a fine example of iron technology of Gupta period. तो ये गुप्त काल की जो है वो टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही फाइन एग्जाम्पल है कि इसके जो एलॉय का जो कंपोजिशन था वो किस प्रकार का था कि अभी तक इसमें जंग नहीं लग पाया। नेक्स्ट है golden age. Golden age means यानी कि स्वर्ण युग, सोने का युग, golden age. After long through this chapter you must have noticed that achievement of various Gupta kings in almost all walks of life. That is why the Gupta period is known as the golden age of ancient India. तो आपने जैसे कि इस पूरे चैप्टर को जब मैंने समझाया तो आपने देखा होगा कि इस काल के जितने भी राजा थे उन्हें उन्होंने बहुत सारे अचीवमेंट्स किए थे, बहुत सारे डेवलपमेंट हुए थे, और इन्हीं सब के कारण जो है इस काल को जो है वो एंशियंट हिस्ट्री, एंशियंट इंडिया का, प्राचीन भारत का जो है सो गोल्डन एज कहा जाता है। अगर क्वेश्चन आए कि गोल्डन एज कौन किसे कहा जाता है एंशियंट इंडिया में, तो वो है गुप्त, गुप्त काल, गुप्त पीरियड को। It is due to establishment of political unity, peace and order. और ये सब किस कारण से हुआ था? क्योंकि यहाँ पर जो था पॉलिटिकल यूनिटी जो है इस्टेब्लिश थी, पीस थी, ऑर्डर था, लोगों आज्ञा का पालन होता था और लोगों पॉलिटिकल जो है सो यूनिटी थी और शांति था। इस कारण से ये सब डेवलपमेंट सब। अब अगर लोग झड़ झगड़ झगड़ते रहेंगे, लड़ते रहेंगे और राजा भी जो है उसी उन्हीं युद्ध वगैरह में उलझे रहेंगे तो फिर वहाँ पे जो है सो डेवलपमेंट कैसे हो सकेगा। तो डेवलपमेंट के लिए चाहिए कि लोग अगर मान लीजिए आपका फैमिली में ही आप देख लीजिए छोट-, छोटे रूप में कि फैमिली में ही लोग अगर आपस में लड़ते झगड़ते रहेंगे तो फिर वो आगे कैसे, मतलब कि अगर बाहर वाला कोई कुछ बोलता है, कुछ किसी से कुछ होता है तो वो उसका सामना कैसे करेंगे। तो हमें मिल कर के रहना पड़ेगा इसके लिए। तो उसी तरह जब इनके साम्राज्य में यूनिटी थी, पीस थी, तो फिर ये जो है काफ़ी इन्होंने अचीवमेंट किए थे। There was unprecedented progress in the field of art, literature and science. Gupta rulers made great efforts for the progress of Hindu religions and Sanskrit language. तो जो गुप्त रूलर्स थे उन्होंने बहुत ही ग्रेट एफर्ट्स, बहुत ही प्रया-, महान प्रयास किए थे हिंदू रिलीजन और संस्कृत लैंग्वेज को डेवलप करने के लिए, उसका विकास करने के लिए। The administration was ideal and hence the subject were happy and prosperous. क्योंकि जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो बड़ा ही आदर्श था, बहुत अच्छा था और उसके कारण क्या था कि बहुत ही लोग जो थे वहाँ के बहुत खुश थे और समृद्ध थे। Brahmins, scholars, saints and womens were respected in the society. जो ब्राह्मण थे, स्कॉलर्स थे, सेंट्स थे और वुमेन्स थे, उनका सोसाइटी में रिस्पेक्ट था। Aryabhata, Varahamihira, Nagarjuna were the famous scholars of this period. और जो आर्यभट्ट थे, वराहमिहिर थे और नागार्जुन जो थे वो इस समय के फेमस स्कॉलर्स थे। Students from far away places came to study in the University of Nalanda, Kannauj, Takshashila and Ujjain etc. Gupta rulers encouraged the development of agriculture, industry and trade. They also introduced coins made of silver and gold. तो इस काल में जो है वो अलग-अलग जगहों से भी, बहुत दूर-दूर से, अलग-अलग देशों से भी लोग जो है, स्टूडेंट्स जो हैं वो पढ़ने के लिए यहाँ के यूनिवर्सिटीज़ में आते थे। और उन्हीं में से यूनिवर्सिटी कौन-कौन थे उस समय, नालंदा, कन्नौज, तक्षशिला और उज्जैन। तो नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में आपने सुना होगा, ये आज भी बिहार में है। तो ये सब यूनिवर्सिटी उस समय जो थे अध्ययन के केंद्र थे और यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग स्टूडेंट जो है वो पढ़ने के लिए आते थे। और जो यहाँ के जो रूलर्स होते थे उन्होंने डेवलपमेंट में जैसे कि एग्रीकल्चर है, इंडस्ट्री है, ट्रेड है, इन सब के डेवलपमेंट को काफ़ी इंकरेज किया, प्रोत्साहन दिया और इन्होंने जो है कॉइन्स बनाए सिल्वर के और गोल्ड कॉइन्स भी बनाए। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा, इस वीडियो से हेल्प आपको मिली होगी चैप्टर को समझने में। अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी होगी, अच्छे से सुना होगा, तो आप जो है इसके आगे दिए हुए इनको प्रश्न क्वेश्चंस के आंसर जो है वो खुद कर सकेंगे। तो आप लोग इस क्वेश्चंस को खुद सॉल्व करें, क्योंकि इतना तो आपको करना ही चाहिए और क्योंकि चैप्टर पढ़ने के बाद, समझने के बाद आप इसको खुद कर सकते हैं। तो इसका ए बी सी जो है वो आप खुद सॉल्व करें, बाकी का इसका जो डी और ई है इसके क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको, अ, नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करा दूँगी। तो thanks for watching and please share this video.